अल्लीपूर में ओल्ड राजिंदर नगर की गटना के बाद चात्राओं को दी गई सर्धाजली निकाला गया केंडल मार्च जो तस्वीरे आप देख रहे हैं यह अल्लीपूर दिल्ली जलबोड के ओफिस के पास बनी टंकी की है जहां से आज ओल्ड राजिंदर नगर की करताओं के साथ साथ गाओं के लोगों ने भी केंडल मार्च निकाला और परसासनी का धिकारियों की लापरवाही के चलते जिन चात्राओं की मौत हुई है उनके सर्मान में एक केंडल मार्च निकाला जो अलिपूर के स्वामी सरदानंद कोलीज तक निकाला गया जिसमें क कई पदिकारी मौजूद रहे साथी साथ गाउं के लोगों ने भी स्केंडल मार्च में इस्सा लिया और सांती पूरवक्त स्केंडल मार्च को स्वामीर सरदान्द कोलीज के बाहर ले जाकर इस्तापित कर दिया गया उस घटना में मरने वाले सभी चात्राओं को सरदाजली सबसे पहले तो मैं अलिपूर की सहीदी जमीन को नमन करता हूं उसके बाप जी जो चात्राओं हमारे जो बेटे हैं भाई है और अपने माबाप के इकलोती संतान थी इनकी जो शादत हुए हो मैं तो इनको यह नहीं कहूंगा कि वह डूब गये नहीं मैं यह कहूंगा इन् भी मिलना चाहिए उनके उसमें सर्दांजली देते वे हमने केंडल बार्स निकाला है दिल्ली जल बोर्ड अलिपूर पाने की ठंकी से और सहीद सबार्क से होते वे आज हम शर्दान कोलिज क्योंकि यह एक एजू एजूकेशनल इस्ट्रिटूट है और इसमें भी बहुत स मैंने अपड़ी जिंदिगी में 66 साल की उमर हो गया ऐसा मैंने कभी दुर बाग गया ऐसा नहीं देखा कि एक दिल्ली सरकार आग बंद करके सो रही है तीन बंदे जेल में पड़े हैं बाकि एक वो मंत्री है जो शिक्षा मंत्री उसको यहीं नहीं पता तुन्हें क्या बो इसमें कितने चातर तो टी नहीं हो कि अब यह किए और उन्होंने उनकी जीवनिल लिल लिया मैं आ दिया अपने आली प्रुक्रम की तरफ से अपने कंग्रेस पार्टी की तरफ से तो मैं पर दुख का विशह है बहुत की बात है कि दिली सरकार और नगर निगम की लाप रहे के बज़़ से ऐसे मेदावी चात्रों जो इतनी बड़ी परिक्षा की ट्यादी कर रहे थे चार चात्र मारे जाते हैं एक करंड की बज़े से और तीन डूगने की बज़े से बहुत ही लापरवाही का ये विशे है और बहुत ही निंदनिय विशे है तो ये इसकी हम बहुत ही निंदा गरते हैं और उनको अपनी सद्धानजली देते हैं उन छात्रों को कि वो आज इस लापरवाही की वज़े से वो आज सही हुए हैं वो जो मरे हैं उनको हम अपनी तर भाइड़वा तो आज वो किसी के घर का चिराग थे वह दोड़क यह दो लड़कौ भी ती जिसमें दो लड़के भी थी। इनसे के यहाशट करूड़ा हैं उनके मावब पे कितना पुर्लॉ पढ़ा होगा उनके मावब किया हा LAKT यह कुछ आगिये वेखान संग पल्ट शुन ऑं आज उन नी हुआでも और उनको सैंदक हुएं कि ऐसे बहुत आगी कभी इस तरह की तना कभी नहीं होने चाहिए जिसे छात्रों कर वारा जात्र जो व्यक्ति स्यारों डिलीय में अपड़ा किसी bawी वग्ति सबसे मात prime होता है उसके बाद उसके सबसे मात्त पूण होते हैं। और बच्चे बड़े सामान्य आर्थ्य की रूप से कमजोर ऑगतें होरे सामान्य परिवारों से निकल करके आतें उन यह उसकी परिणिती है कि अपनी जीवन उन बच्चों को देकर के एक यह संदेश हमें मिलाए कि ऐसा दुबारा किसी के साथ ना हो सभी दलों को आगे आना चाहिए मिलकर के इस दिशा में पठोर कदम उठाए जाने चाहिए जिस तरीके से वहां देखने को मिला है कि बरिष्टाचार की वजए से गलत तरीके से उन संस्थानों को वहां चलने दिया जा रहा है यह बहुत दुखद है यहां राजनितिक जो रशाकसी भाजपा और आमादी पार्टी के बीच में चल रही है लेटिनेंट गवर्नर हैं वो आज वहां पहुचे हैं बार बार जो है नालोगी सवाई वहीं के एक छातर ने मैं देखा उनने कहा कि मैंने जून में ही एक एपलिकेशन दी थी कि यहां डिसल्टिंग जो है नालोग की जाए लेकिन किसी की कानों पर जून नहीं रहेंगी कि हमारे सपने और जीवन जो है वो इस तरीके से खतम ना और पस मैं यही कहना चाहूंगी इसके उपर के सबसे पहले प्रातना करऊंगी भगवान जी कि जिनके साथ में हासा हुआ है उनके माबापको शक्ति दे और बहुत शक्ति दे क्योंकि दुनिया में सबसे आधा सू हो इनके बच्चे को प्तुम होगा कि हमारा यूथ है जैसे ओए ह्ते उद कंड़ा हो गया कि स्थै 175 दद्र्श मोसे एंगे 9 आपको बताऊं कि मेरी पास तीन बच्चे को कैसे पढ़ा रहे हुं आपको ऑन जानता है कि एक बच्चे का दुख क्या होता है यह मावाप से ज़्यादा कोई नहीं जान सकता और दुनिया का प्च्छा लाग पैसा लाग उनकी रख दो चाहा आप लाग उनके लिए कुछ कर दो लेकिन हम उनकी भरपाई नहीं कर सकते हैं पस मैं एक कहना चाहूंगी उनकी आतमा को शान्ति दे और शान्ति दे ये जो राजिंदर नगर में जो घटना हुई है हम इसकी जितनी निंदा करें उतनी कम है क्योंकि देखा है कि जिन माबापन है अपना मतलब जो है कैसे कैसे पेट काट करके इपने बच्चों को शिक्षा के लिए जो होना एपनी दूर बेजा है और उन बच्चों के साथ ऐसी घटना हुई है कि सरकार को जो दिली सरकार है केजरिवाल सरकार है इसको सोचना चाहिए कि इतनी जो नापरवाई जो की है जो जगे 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 जो सफाई की बैवस्ता जो बिलकुल सरम आ रहा गई है उस पर ध्यान रखते हुए और हम सरका से मांग करते हैं कि इन बच्चों के साथ नहीं हुए